सो हे गाइस, स्वागत है आपका फिर से एक और वीडियो के अंदर। उम्मीद करता हूँ सब मेरे भाई ठीक होंगे। तो इस वाली वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं स्पेशल ग्राफिक सेटिंग के बारे में इन New State Mobile. और साथ ही आपको पता है ग्राफिक सेटिंग के अंदर आपको एक नई ऑप्शन देखने को मिलती है ग्राफिक एपीआई। तो उसके अंदर आपने कौन सा ग्राफिक एपीआई सेलेक्ट करना, एक होता है Open GL और दूसरा vulkan. तो वीडियो के अंदर मैं पूरा एक्सप्लेन करने वाला हूं कि कौन सा ग्राफिक एपीआई आपने सेलेक्ट करना है अपने डिवाइस के अनुसार, ताकि आपका गेम अच्छा चले आपके डिवाइस के अंदर, ठीक है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले प्यारी सी रिक्वेस्ट है, चैनल पर पहली बार आया हो तो पहले वीडियो को लाइक कर दो। बाकी ऐसी यूजफुल वीडियो देखने के लिए न्यू स्टेट के रिगार्डिंग आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। चलिए यहाँ पर हम टाइम नहीं वेस्ट करते, वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो पहले बात करते हैं ग्राफिक सेटिंग के बारे में। पहली ऑप्शन आती है परफॉर्मेंस फ्रेम रेट। तो यहाँ गाइस जितना आपके डिवाइस के अंदर ज़्यादा Fps आपको शो करता है, तो पहले गाइस आपने ज़्यादा से ज़्यादा Fps सेलेक्ट कर लेना अपने डिवाइस के अंदर। जैसे कि मेरे को 90 Fps यहाँ पर शो कर रहा है तो मैं 90 Fps सेलेक्ट कर लेता हूँ। अगर बात करें यहाँ पर ग्राफिक सेटिंग के बारे में, तो यार देखो ग्राफिक आप हमेशा लाइट रखो, ठीक है, कम लोड पड़ेगा आपके डिवाइस के प्रोसेसर पर ताकि आपकी गेम अच्छी चलेगी। बात करें यहाँ पर ग्राफिक ऑप्टिमाइजेशन, तो यहाँ इसे आप ऑन रख लो। यहाँ पर बात करें ग्राफिक रेजोल्यूशन, इसे डिफ़ॉल्ट रहने दो। बात करते हैं एंटी अलाइजिंग, इसे आप ऑफ कर दो। तो यहाँ पर बात करते हैं नेक्स्ट ऑप्शन के बारे में, डाइंग मोशन, इसे आप ऑप्टिमाइज कर दो। बाकी ब्राइटनेस आप अपने अनुसार सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पर बात करते हैं फिल्टर के बारे में, तो यहाँ मैं आपको रेकमेंड करूँगा अगर आपके पास लोएस्ट डिवाइस है तो आप सॉफ्ट रखो, अच्छा रहेगा। तो इसके बाद यहाँ पर आपको ग्राफिक एपीआई की ऑप्शन देखने को मिलती है, जिसके अंदर आपको दो ऑप्शन दिखाई देती हैं। एक तो होता है Open GL, दूसरा vulkan, ठीक है। बट यहाँ पर बात करते हैं पहले लास्ट सेटिंग के बारे में, कैमरा व्यू। तो यहाँ गाइस एफपीपी को और टीपीपी को दोनों को आप फुल कर दो ताकि आपको अच्छा व्यू देखने को मिले। अब हम बात करते हैं स्पेशली ग्राफिक एपीआई के बारे में। तो ग्राफिक एपीआई के अंदर यहाँ पर मैंने vulkan को सिलेक्ट करके रखा हुआ क्योंकि मेरा डिवाइस vulkan के अंदर काफ़ी अच्छा वर्क करता है। बाकी यहाँ पर आप पढ़ सकते हो the latest graphic API for faster performance, select Open GL E S if you are experiencing display issue. तो यहाँ पर New State Mobile के अनुसार जो vulkan ग्राफिक एपीआई वो लेटेस्ट है और ज़्यादा फास्ट है। बट अगर आप vulkan ग्राफिक एपीआई सेलेक्ट कर लेते हो तो इसके बाद अगर आपके डिवाइस के अंदर टच रिस्पॉन्स आपको डिले देखने को मिलता है या फिर टच रिस्पॉन्स आपको अच्छा देखने को नहीं मिलता आपके डिवाइस के अंदर, तो यहाँ पर गाइज आप वापस Open GL सेलेक्ट कर सकते हो। बट vulkan सेलेक्ट करने के बाद अगर आपका डिवाइस अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है तो आप कंटिन्यूसली vulkan एपीआई सेलेक्ट कर सकते हो, ये मेंशन किया गया यहाँ पर। और यहाँ पर अगर मैं सेलेक्ट करता हूँ Open GL, तो यहाँ पर गाइज आप फिर से पढ़ो, यहाँ पर लिखा गया है this feature may negative affect game play performance, only enable if you are experience display issue while using Vulkan. तो यहाँ पर सेम थिंग को मेंशन किया गया है जो मैंने आपके लिए पहले बोल दिया था। अगर आप vulkan यूज़ कर रहे हो तो अगर आपको टच रिस्पॉन्स अच्छा आपको देखने को नहीं मिलता vulkan यूज़ करने के बाद, तो आप Open GL यूज़ कर सकते हो। थोड़ा सा ईजी करने के लिए यहाँ पर मैं अपनी एग्जांपल देता हूँ। मैं यूज़ कर रहा हूँ vulkan ग्राफिक एपीआई, ठीक है, अपने डिवाइस के अंदर। तो मेरे डिवाइस के अंदर vulkan यूज़ करने के बाद मेरे को कोई भी टच इशू देखने को नहीं मिलता, मेरी गेम अच्छे तरीके से वर्क कर रही है। बट हालांकि कुछ ऐसे डिवाइस होंगे, ठीक है, जिनके अंदर ग्राफिक एपीआई के अंदर आपको Open GL और vulkan देखने को मिलता है, बट अगर वो बंदे vulkan सेलेक्ट कर लेते हैं तो मे बी गाइस उनके डिवाइस के अंदर आपको टच इशू देखने को मिलता है, तो उन बंदों के लिए ये ऑप्शन दी गई है, तो वो वापस Open GL सेलेक्ट कर सकते हो। तो होपफुली गाइज कंफ्यूजिंग यहाँ पर थोड़ा सा क्लियर हो चुका होगा। बाकी हम आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करते हैं ग्राफिक एपीआई की रिलीजिंग डेट के बारे में। पहले बात करते हैं Open GL। तो New State Mobile के अंदर जो Open GL यूज़ हो रहा है वो 3.1 यूज़ हो रहा है। ये रिलीज़ हुआ था आई थिंक 2009 में, जैसे कि आप चेकआउट कर सकते हो। तो जो अपना vulkan ग्राफिक एपीआई ये रिलीज़ हुआ था 2018 के अंदर। तो यहाँ पर एक बात तो पूरी तरह क्लियर हो चुकी है, जो Open GL है वो पुराना ग्राफिक एपीआई है, बट जो लेटेस्ट एपीआई वो अपना vulkan ही है। तो यहाँ पर गाइज अब बात करते हैं परफॉर्मेंस के बारे में। पहले बात करते हैं Open GL के बारे में। तो Open GL guys single core के हिसाब से काम करता है, बट साथ ही बात करें अगर हम vulkan के बारे में तो vulkan यहाँ पर भाई मेरे मल्टी कोर के हिसाब से काम करता है। तो यहाँ एक बात तो क्लियर हो चुकी है, Vulkan graphic API is a faster API than Open GL. तो यहाँ पर मैंने आपको काफ़ी कुछ एक्सप्लेन कर दिया, कौन सा ग्राफिक एपीआई न्यू है, पुराना है, कौन सा फास्टर है, सब कुछ पता चल चुका है आपको। अब हम बात करें यहाँ पर मेन टॉपिक के बारे में, हमें अपने डिवाइस के अंदर कौन सा ग्राफिक एपीआई सेलेक्ट करना चाहिए। पहले आपको मैं एक बात क्लियर कर दूं, अगर आपने pubg mobile खेला है या फिर BGMI खेला है तो उसके अंदर जो भाई मेरे ग्राफिक एपीआई यूज़ होता है वो डिफ़ॉल्ट में Open GL ही यूज़ होता है। तो सिंपली मैं आपको ये रेकमेंड करूंगा कि अगर आपके डिवाइस के अंदर अभी एंड्रॉयड 8, 9, 10 चल रहा है, ठीक है, कोई सा भी चल रहा है, तो आप सिलेक्ट करो ग्राफिक एपीआई के अंदर Open GL। बट अगर आपके डिवाइस के अंदर एंड्रॉयड 11 या फिर 12 चल रहा है तो यहाँ गाइज आप vulkan ही यूज़ करो, अच्छा रहेगा। तो गाइज ये थी इंफॉर्मेशन अबाउट ग्राफिक एपीआई के बारे में। तो होपफुली आपने वीडियो को एंजॉय किया होगा। बाकी अगर आपको फिर भी डाउट है वीडियो को लेकर आप कमेंट कर सकते हो, और वीडियो आपको यूजफुल लगी वीडियो को लाइक कर देना। ऐसी यूजफुल वीडियो देखने के लिए न्यू स्टेट के रिगार्डिंग आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक टेक केयर, गुड बाय।